इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड क्लास सेवन्थ प्रश्नावली 2.2 का क्वेश्चन नंबर फोर से इस वीडियो में देखेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री तक हमने पिछले वीडियो में देख लिया था। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, दो विभिन्न मूल्य वाली पैंतीस कलमों का कुल मूल्य साठ रुपया है। यदि एक सस्ती कलम का मूल्य एक दशमलव पाँच जीरो रुपया यानी कि डेढ़ रुपया है एवं एक महंगी कलम का मूल्य दो रुपया है तो कितनी महंगी कलमें खरीदी गई। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन आपको समझना है। क्वेश्चन कह रहा है दो विभिन्न मूल्य यानी कि दो अलग अलग मूल्य वाली पैंतीस कलम, यहाँ पर देखिए दो अलग अलग मूल्य वाली पैंतीस कलम का कुल मूल्य साठ रुपया, यानी कि यहाँ पर देखिए एक मान लीजिए सस्ती वाली कलम है और एक महंगी वाली कलम है, तो अलग अलग मूल्य वाली है। तो यहाँ पर देखिए टोटल कलम है यहाँ पे पैंतीस कलम, टोटल कलम कितना है पैंतीस, यानी कि कुल कलम पैंतीस है और इस पैंतीस कलम का मूल्य है यानी कि इसका रुपया जो है पैंतीस कलम का रुपया है साठ रुपया है। तो कह रहा है यदि एक सस्ती कलम का मूल्य एक दशमलव पाँच जीरो रुपया है, यानी कि सस्ती कलम जो है इसमें से एक सस्ती कलम का मूल्य सिर्फ कितना है डेढ़ रुपया है, और यहाँ पर देखिए एक महंगी कलम का मूल्य दो रुपया है, तो कितनी महंगी कलमें खरीदी गई यहाँ पे वो हमें निकालना है। तो देखिए ना ही हमें सस्ती कलम का संख्या पता है और ना ही महंगी कलमों की संख्या पता है। यहाँ पे सिर्फ हमें ये पता है कि टोटल जो कलमें की संख्या है वो पैंतीस है, और हमें सिर्फ ये और इसके अलावा ये पता है कि इसका मूल्य ये पैंतीस कलमों का मूल्य साठ रुपया है, और हमें इसके अलावा ये पता है कि सस्ती कलम एक सस्ती कलम का मूल्य पचास एक रुपया पचास पैसे है और महंगी कलम का मूल्य एक महंगी कलम का मूल्य दो रुपया है। लेकिन ये नहीं पता है कि हमें सस्ती कलम की संख्या कितना है, कितना सस्ती कलम है और कितना महंगी कल, कलम है, वो हमें नहीं पता है। वो हमें क्या करना है, निकालना है। तो इसमें सिर्फ हमें ये करना है, सस्ती कलम तो निकालना नहीं है लेकिन मानना तो पड़ेगा। तो यहाँ पर सिर्फ निकालना है क्या, कितनी महंगी कलमें खरीदी गई वो हमें निकालना है। तो यहाँ पर सस्ती कलम और महंगी कलम दोनों की बात हो रही है, तो हम क्या करेंगे सबसे पहले यहाँ पर देखिए ना ही सस्ती कलम दिया है और ना ही महंगी कलम, तो हम किसी एक को एक्स मान लेंगे। तो हम चलिए इसमें हम जो है महंगी कलम को एक्स मानते हैं, क्योंकि हमें निकालना भी क्या है, महंगी कलम ही निकालना है। तो यहाँ पर लिख देते हैं माना कि माना कि माना कि महंगी महंगी माना कि महंगी कलम माना कि महंगी कलमों की संख्या की संख्या संख्या बराबर हमने एक्स मान लिया। यहाँ पे हम क्या किए, एक्स मान लिए। अगर हमें नहीं पता रहता है तो हम क्या करते हैं, एक्स मान लेते हैं। इसी तरह से इसमें भी मान लिए, माना कि महंगी कलमों की संख्या एक्स है। अब हम निकालेंगे सस्ती कलम क्या भी लिखेंगे। अब जब महंगी कलम निकाले हैं तो यहाँ पे सस्ती भी लिखेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे सस्ती कलम की संख्या, सस्ती कलमों की संख्या की संख्या सस्ती कलमों की संख्या क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए टोटल पेन की संख्या कितना है, कलमों की संख्या पैंतीस कलम है। और यहाँ पे देखिए महंगी कलम जो है हमने एक्स माना है, तो यहाँ पे सस्ती कलम में क्या हो जाएगी, तीस पैंतीस माइनस एक्स हो जाएगा। जिस तरह से यहाँ पे मेरे पास अगर दस पेन है और दस पेन में से हमारा महंगी कलम अगर यहाँ पे मान लीजिए आठ पेन है महंगी कलम, तो सस्ती कलम कितना हो जाएगा, दो कलम हो जाएगा। हम माइनस कर देते, उसी तरह से इसमें भी माइनस करेंगे। तो यहाँ पे टोटल कलम में से हमने माइनस किया यहाँ पे महंगी कलम को, इसी तरह से इसमें भी यहाँ पे टोटल कलम है पैंतीस, तो लिखेंगे पैंतीस और इसमें से हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे महंगी कलम को। तो महंगी महंगी कलम को हमने एक्स माना है, तो एक्स को क्या करेंगे, माइनस माइनस कर देंगे, तो हमारा सस्ती कलम हमें पता चल जाएगा। तो सस्ती कलम हो गया पैंतीस माइनस एक्स। अब हम क्या करेंगे, इसमें पूरा का मान एक्स का मान निकालना होगा, एक्स की जगह पे जो कितना पेन होगा, सस्ती कलम कितना होगा और महंगी कलम कितना होगा। तो अब देखिए हम निकालेंगे इससे आएगा, यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार का मतलब क्या हुआ, जो प्रश्न कह रहा है उनके अनुसार। अब एक बार लिख देते हैं, यहाँ पर देखिए यहाँ पे है कलम, महंगी कलम में कितना है, एक्स है, हमने एक्स माना है। और इसके बाद इसमें क्या करेंगे, जोड़ेंगे, सस्ती कलम कितना है, सस्ती कलमों की संख्या पैंतीस माइनस एक्स, पैंतीस माइनस में एक्स, ये हमारा माइनस में है इसलिए हम इसको कोष्ठ बंद करेंगे। और बराबर में, बराबर में टोटल यहाँ पर देखिए मूल्य कितना है, यहाँ पर देखिए इन दोनों का मूल्य है यहाँ पे साठ रुपया। यहाँ पे देखिए कलमों की यहाँ पे मूल्य, कुल मूल्य साठ रुपया है। तो देखिए यहाँ पे एक्स कलम है, तो एक्स कलम का जिस तरह से यहाँ पे पैंतीस कलम का, पैंतीस कलम का मूल्य है साठ रुपया, कुल मूल्य साठ रुपया हुआ। इसी तरह से यहाँ पे देखिए सस्ती कलम का और महंगी कलम का भी मूल्य है दिया हुआ है। देखिए सस्ती कलम का मूल्य कितना दिया है, एक, एक सस्ती कलम का मूल्य दिया है डेढ़ रुपया। तो सस्ती कलम हम किसको माने हैं, यहाँ पर देखिए सस्ती कलम माने हैं यहाँ पे पैंतीस माइनस एक्स, तो इसको हम क्या करेंगे, गुना कर देंगे हम डेढ़ रुपये से। तो यहाँ पे हम एक दशमलव पाँच जीरो से क्या करेंगे, गुना कर देंगे इसको, इतना को। और इसके बाद देखिए यहाँ पे एक दशमलव पाँच से इसको गुना किया और महंगी कलम कितना दिया है, महंगी कलम देखिए यहाँ पे महंगी कलम, एक महंगी कलम का मूल्य है दो रुपया, तो हम इसको भी क्या करेंगे, दो से गुना करेंगे। तो एक्स में भी हम क्या करेंगे, दो से गुना कर देंगे। तो इस तरह से गुना करेंगे। अब देखिए इनको हम हल करते हैं तो हमारा आंसर निकल जाएगा। यहाँ पर देखिए दो को एक्स से गुना कीजिएगा तो दो एक्स हो जाएगा, पीछे हम या का चिन्ह लगा देंगे और प्लस में है तो लिख देंगे प्लस का चिन्ह। और यहाँ पर देखिए एक दशमलव पाँच जीरो को पहले हम इससे गुना करेंगे और इसके बाद हम इससे गुना करेंगे। तो एक दशमलव पाँच को गुना कीजिए, एक दशमलव पाँच जीरो को यहाँ पे गुना करेंगे तीन पाँच से। अब देखिए यहाँ पे हम एक दशमलव पाँच जीरो से गुना करेंगे तो यहाँ पर देखिए जीरो को पाँच से गुना कीजिएगा तो पाँच, इसके बाद यहाँ पे पंद्रह को पाँच से गुना करेंगे पंद्रह पच्चे के पचहत्तर, और इसके बाद इसको हम गुना करेंगे तीन से। यहाँ पे देखिए जीरो को तीन से गुना कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए सॉरी यहाँ पे ये जीरो होगा, ये जीरो जीरो को पाँच से गुना कीजिए जीरो और पंद्रह तिया पंद्रह पच्चीस पचहत्तर और इसको जीरो को तीन से गुना करेंगे जीरो और पंद्रह को तीन से गुना करेंगे तो पंद्रह तिया के पैंतालीस पैंतालीस। अब देखिए ये जीरो ये पाँच सात पाँच बारह के दो हाथ में एक चार और एक पाँच, यहाँ पे कितना आ रहा है पाँच दो पाँच जीरो। और इसमें देखिए दशमलव कितना संख्या के बाद लगा है, एक दो संख्या के बाद क्या लगा है, दशमलव लगा है। दो संख्या के बाद दशमलव लगा है तो इसमें भी दो संख्या के बाद क्या करेंगे, दशमलव लगाएंगे एक, और ये दूसरा संख्या के बाद क्या करेंगे, दशमलव लगाएंगे। तो इसमें कितना आ रहा है बावन दशमलव पाँच जीरो। तो जीरो जब ऊपर में रहता है तो इसका कोई वैल्यू नहीं होता, इसलिए हम क्या करेंगे, लिखेंगे बावन दशमलव पाँच। तो यहाँ पर इसको जब गुना किए इससे तो हमारा हो गया बावन दशमलव में पाँच। अब माइनस और प्लस, ये प्लस का चिन्ह, ये माइनस का चिन्ह, प्लस माइनस जब रहता है चिन्ह तो माइनस का चिन्ह होता है जब इनके साथ होता है तो। और ये देखिए एक दशमलव पाँच जीरो को अब गुना करेंगे हम एक्स के साथ, तो एक्स के साथ गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा एक दशमलव पाँच जीरो एक्स और बराबर में कितना है सिक्सटीन यानी कि साठ है, तो यहाँ पे लिख देंगे इनको। अब देखिए एक्स वाले को हम एक साइड और यहाँ पे देखिए संख्या वाले को एक साइड कर लेते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा, पीछे हम या का चिन्ह लगाएंगे टू एक्स और माइनस में कितना है एक दशमलव पाँच जीरो एक्स और बराबर के उन साइड हम इसको कर लेते हैं, तो ये साठ है तो लिख देंगे साठ। और ये क्या चीज़ में है, प्लस में है और ऊपर जाएगा तो चिन्ह बदल जाएगा इसका, तो चिन्ह क्या हो जाएगा माइनस का लग जाएगा जब प्लस में है तो। तो यहाँ पे हो जाएगा बावन दशमलव में पाँच। अब देखिए इसको हम क्या करेंगे, इसी तरह से अब देखिए इसको हल करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे इसमें से हम इसको माइनस करेंगे। यहाँ पर देखिए टू एक्स में से हम माइनस करेंगे एक दशमलव पाँच जीरो को तो कितना हो जाएगा, इसी को भी इसी तरह से माइनस करते हैं। यहाँ पर देखिए दो में से हम माइनस करेंगे कितना एक दशमलव पाँच जीरो को, तो यहाँ पर देखिए इसके सामने दशमलव लगा देंगे, ऊपर में कुछ भी नहीं तो संख्या हम शून्य डाल देंगे और इसमें से हम माइनस करेंगे। तो इन दोनों को देखिए जीरो में से जीरो को माइनस करेंगे तो जीरो, दस में से पाँच को माइनस करेंगे तो पाँच और दशमलव है तो दशमलव लगा देंगे और ये बच गया कितना, ये इसको हम जब दस माने हुए थे तो ये एक बच गया, एक में से एक गया तो शून्य, यानी कि कितना आ गया जीरो दशमलव में पाँच आ गया। अब देखिए इसका तो कोई वैल्यू नहीं जब ऊपर में है तो, तो यहाँ पे जीरो दशमलव पाँच हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा जीरो दशमलव पाँच और एक्स दोनों में लगा है तो एक्स लगा देंगे और बराबर में। अब देखिए इसी तरह से इसको भी माइनस कीजिएगा, इसको जब माइनस कीजिएगा साठ में से बावन को तो यहाँ पे हो जाएगा सात दशमलव सात दशमलव पाँच हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसमें x का मान निकालना है, क्योंकि हमने x क्या माना है महंगी कलमों की संख्या, ये हमें निकालना है महंगी कलमों की संख्या, ये क्वेश्चन कह रहा है निकालने के लिए। तो यहाँ पर देखिए इसमें हम x को इस साइड रहने देंगे और इनको हम ऊपर ले जाएंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा सात दशमलव में पाँच और ये देखिए गुना में है, x के गुना में है तो ये ऊपर जाएगा तो भाग में हो जाएगा पाँच एक्स, पाँच और एक्स को यहीं पर रहने दिए पाँच। अब देखिए ये पीछा में जीरो लगा है और दशमलव है जीरो दशमलव पाँच है, तो अब देखिए इसमें भी दशमलव और इसमें भी दशमलव, दोनों में दशमलव है तो दोनों में से दशमलव को हटा देते हैं इस तरह से। तो इसमें बच रहा है कितना जीरो पाँच बच रहा है और इसमें सेवेंटी फाइव यानी कि पचहत्तर हो रहा है जब दशमलव हटाते हैं तो। तो अब हम इसको काटते हैं, पाँच से काटेंगे तो पाँच एक पाँच और इसको काटेंगे तो पंद्रह पच्चे के पचहत्तर, पंद्रह बार में, यानी कि एक्स बराबर कितना आ गया, एक्स बराबर आ गया पंद्रह। तो अब देखिए ये एक्स हम किसको माने हुए थे, यहाँ पे महंगी कलमों की संख्या को माने हुए थे एक्स, तो यहाँ पे लिखेंगे ऊपर लिख लेते हैं अतः, अतः महंगी महंगी कलमों की संख्या, कलमों की संख्या क्या माने है एक्स, और एक्स का मान निकल चुका है हमारा पंद्रह, यानी कि यहाँ पे कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। तो महंगी कलमों की संख्या कितना हो गया पंद्रह हो गया। और पैंतीस में से महंगी कलमों की संख्या यहाँ पे अगर पंद्रह हो रहा है तो सस्ती कलमों की संख्या कितना होगा, हमें कह नहीं रहा है निकालने के लिए सस्ती कलम के, लेकिन फिर भी बता दे रहे हैं। अगर यहाँ पे पैंतीस में से हम पंद्रह को माइनस कर देंगे तो वो हमारा सस्ती कलमों की संख्या निकल जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है एक त्रिभुज के तीनों कोण दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, तो इसके उसके तीनों कोण ज्ञात कीजिए। तो इनके तीनों कोण क्या करना है ज्ञात करना है। देखिए त्रिभुज है, एक क्या है त्रिभुज है, इस तरह से ये एक हमारा त्रिभुज दिया हुआ है और इन त्रिभुज के तीनों कोण दिया है अनुपात में दिया है। देखिए इस तरह से दिया है टू अनुपात तीन अनुपात पाँच, और जब ये इस तरह से रहता है तो हम जो देखिए इसको हम कुछ मानते हैं और इसको जब इससे हटाते हैं अनुपात से हम हटाते हैं तो ये हमारा हो जाता है टू एक्स, हम कुछ मान लेते हैं ऊपर में थ्री एक्स और फाइव एक्स, इस तरह से हो जाता है जब इसको हम हटाते हैं। तो जब अनुपात में दिया रहे तो हम इसको क्या करते हैं हटा करके इस तरह से लिखते हैं इनको, याद रखिएगा। तो देखिए यहाँ पे हम इसको मान लेते हैं ए बी और सी, इस तरह से कोण मान लेते हैं। तो देखिए तीनों कोण का क्या कह रहा है मान निकालने के लिए, यानी कि टू एक्स होगा पहला का हम टू एक्स मान लेते हैं, दूसरा का मान लेते हैं तीन एक्स और तीसरा को मान लेते हैं पाँच एक्स। इस तरह से किसी भी को मान लेते हैं। मान लीजिए आप चाहे तो इसको भी मान सकते हैं या इसको भी टू एक्स मान सकते हैं। इस तरह से हमने ये मान लिया। अब हम इसमें क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे यहाँ पे माना कि, माना कि पहला, पहला कोण, माना कि पहला कोण कितना माने हैं टू एक्स, तो यहाँ पे लिखे है टू एक्स है, माना कि पहला कोण टू एक्स है। इसी तरह से दूसरा कोण भी लिखेंगे, दूसरा कोण, दूसरा कोण, दूसरा कोण भी यहाँ पे कितना है तीन एक्स, तीन एक्स माने हैं। यहाँ पर कहिएगा एक्स कहाँ से आया, तो याद रखिएगा अनुपात को जब हटाए हैं तो यहाँ पे एक्स लिखें उसकी जगह पे। और तीसरा कोण, तीसरा कोण, तीसरा कोण बराबर कितना है पाँच एक्स, तो लिख देंगे पाँच एक्स। अब देखिए ये तीनों कोण तो हमने एक्स मान लिया। अब देखिए ये एक्स का तो हमें मान भी निकालना है ना, तो इन तीनों कोण का मान निकालना है। तो चलिए अब इन तीनों कोण का मान निकालते हैं, तीनों कोण का। तो यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। अब देखिए प्रश्न क्या कह रहा है उसके अनुसार आप देखते हैं इसमें। तो प्रश्न कह रहा है तीनों कोण का मान निकालिए, तो तीनों कोण का मान किस तरह से हम निकालेंगे। तो देखिए आप लोग जानते होंगे तीनों कोणों का, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो है 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे, यहाँ पर लिखेंगे त्रिभुज के तीनों, तीनों कोणों का योग, तीनों कोणों का योग बराबर कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो देखिए त्रिभुज के तीनों कोण क्या क्या है, यहाँ पर देखिए टू एक्स, थ्री एक्स और फाइव एक्स माना है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू एक्स प्लस में तीन एक्स, इन तीनों को जोड़ने से कितना आ रहा है हमारा 180 डिग्री, 180 डिग्री। अब इसको हम हल करेंगे, हल करेंगे आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए टू एक्स, तीन एक्स और तीनों क्या है एक कास्ट की, तो जुट जाएगा, तो तीन दो पाँच दो पाँच पाँच दस, दस और एक्स लगा तो एक्स लगा देंगे और बराबर में 180 है। अब देखिए हमें x का मान निकालना है ना, तो x का मान निकालिए, तो यहाँ पर लिखेंगे x बराबर ये जो है 10 इसके गुना में है, तो ऊपर जाएगा तो ये भाग में चले जाएगा, तो 180 और भाग में चले जाएगा 10। अब इसको हम काटेंगे तो इनको काटेंगे तो अठारह दाइन के एक सौ अस्सी, अठारह बार मारे यानी कि x का मान कितना आ गया 18। अब हम आराम से निकाल सकते हैं। पहला कोण यहाँ पे देखिए हमने क्या माना है, इसको हम ऊपर डायरेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पर लिख देंगे पहला कोण, पहला कोण बराबर हमने क्या माना है टू एक्स, टू एक्स माना है, तो देखिए टू और एक्स का मान निकल चुका है कितना अठारह निकला है, तो अठारह से हम इसको गुना करेंगे तो पहला कोण कितना हो गया अठारह दूनी के छत्तीस हो गया, ये हमारा छत्तीस डिग्री में लिख देंगे, तो पहला कोण हो गया छत्तीस डिग्री का। दूसरा कोण इसी तरह से लिखेंगे, दूसरा कोण। अब देखिए दूसरा कोण क्या हो जाएगा, दूसरा कोण इसी तरह से दिया है इसमें तीन एक्स, तो यहाँ पे तीन और एक्स का मान कितना निकला है अठारह, तो लिखेंगे अठारह। अब देखिए तीन अठारह तिरिक के चौवन डिग्री का दूसरा कोण हो जाएगा। अब लिखेंगे तीसरा कोण, तीसरा कोण, तीसरा कोण क्या हो जाएगा इसी तरह से तीसरा कोण माने हैं पाँच एक्स, तो यहाँ पे देखिए पाँच और गुने में एक्स का मान निकल चुका है अठारह, तो पाँच को अठारह से गुना करेंगे तो तीसरा कोण कितना डिग्री का हो जाएगा अठारह पंचे के नब्बे डिग्री का हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर पाँच देख लिया। अगले वीडियो में हम इनसे आगे देखेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।